Assalamualaikum Adab, मैं हूँ आकिल आप देख रहे हैं NIE News Update जी आज मैं बात करने वाला हूँ भारत और पाकिस्तान के बारे में कुछ ऐसे facts के बारे में जो शायद बहुत कम लोग जानते हैं तो आईए जानते हैं भारत और पाकिस्तान के कुछ ऐसे facts जो शायद ही बहुत कम लोग को पता है वो facts क्या है बारत और पाकिस्तान के बीच बहुत पहले से match होने बंद हो गए है जो कि normal series होता है लेकिन World Cup में मजबूरी है इसलिए भारत का आमना सामना होता है भारत और पाकिस्तान के बीच काफी तनाओ है बॉर्डर पे काफी तनाओ है एक दूसरे से काफी तनाओ है न्यूज में काफी तनाओ है हर जगे पे देखा जाए तो भारत और पाकिस्तान एक बड़ा controversy पूरे world में बना रहता है लेकिन जब cricket match की बात आती है तो वह ऐसा लगता है जैसे के भारत और पाकिस्तान का cricket match नहीं वह एक जंग स्टार्ट होने वाला है वह एक match नहीं वह एक जंग चल रहा है थोड़ा सा भारत के सामने पाकिस्तान और टीमों के according थोड़ा nervous दिखती है कि पाकिस्तान बहुत ज्यादा low feel करता है भारत के सामने पॉरी दुन्या में सबसे ज्यादा है तो प्रेशर बनता है सपोर्टर से तो पाकिस्तान के सपोर्टर्स अकउर्डिंग के supporter के बहुत थे जादा कम है तो यह एक है और दूसरी चीज़ है कि भारत और पाकिस्तान के बीच नॉर्मल मैश को अब नहीं होती लेकिन हाँ वर्ल्ल कप में जब आमना सामना होता है तो यह वर्ल्ल कप के मैच में भारत पाकिस्तान से almost सारी मैचे जीता है यानि कि पाकिस्तान ये एक-दो गिनी-चुनी मैचे शायद भारत से जीत पाया है पिछले कुछ वक्तों से जबके पाकिस्तान की एक ऐसी टीम थी पहले जो मजबूत हुआ करती थी शायद नॉर्मल सीरीज में भारत और पाकिस्तान के बीच में पाकिस्तान या भारत जो भी है almost बराबर ही हार जित हुई है लेकिन ये वर्ल्ल कप की बात किया जाए चाहिए हो T20 वर्ल्ल कप हो या एशिया कप हो या फिर 50-50 वर्ल्ल कप हो या फिर T20 वर्ल कप हो जो भी हो लेकिन भारत और पाकिस्तान के बीच जब भी मुकाबला हुआ है तो पाकिस्तान का पढ़रा भारत के सामने बहुत ही नीचे जुकता हुआ दिखता है वो चाहिए प्रेशर की बात हो जिस चीज के बारे में बात करें अब किसरी चीज आये जानते हैं कि भारत और पाकिस्तान की टीम में मजबूत कौन सा है अगर बैटिंग लाइनप देखा जाए तो भारत के पास अच्छी खासी लंबी बैटिंग लाइनप है जिसे कि ओपनिंग से लेके 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 तक का भारत अच्छी बैटिंग कर सकता है लेकिन वहीं पाकिस्तान के बैटिंग लाइनप की बात किया जाए तो पाकिस्तान के पास बैटिंग लाइनप उतनी अच्छी नहीं है सिवाए एक दो के रिजवान है बाबायराजम है ये एक दो बैटिंग पाकिस्तान के अच्छे हैं लेकिन पाकिस्तान के वा एक दिमारेड एक सबसे बड़ा वीक पॉइंट है वो ये है कि पाकिस्तान की टीम में अगर कोई एक बंदा आउट होता है दो बंदा आउट होता है तो पुरी टीम एक्दम वन बाइवन जल्दी जल्दी आउट होने स्टार्ट हो जाती है उसमें इस्टे नहीं है सस्टेंसी नहीं है लेकिन वही भारत के टीम में अगर देखा जाए तो फरक नहीं पड़ता कि ऑपनर चला गया वन डाउन चला गया सेकेन डुट चला गया थर्ड चला गया खीए बैटिंग लाइनअप है भारत की और सबके सब टिक की खेल सकते हैं अच्छा रानी स्कूर कर सकते हैं सबकी अच्छी स्ट्रREC है लेकिन पाकिस्तान के पास भारत के अक्रणी देखा जाए बाली खाबले में तो पाकिस्तान के पास ऐसे पीसर थोट के पास तोगह चीज मेंस चीज में भारत के पास कमी ऑप और ज्यादा difficult हो या तो यह देखना बहुत important है कि भारत अपने बाइटिंग लाइनप को बचा पाता है क्या उसमें टिक के खेल पाते हैं पाकिस्तानियों के सामने या फिर दूसरी चीज यह देखना पड़ेगा क्या पाकिस्तान भारत के बालोरों के सामने टिक पाएगा प पाकिस्तान कहीं है तो भारत कहीं आरश पर है जोricular पाकिस्तान का इतना फільडिंग वन निप्ट क्यों कि पाकिस्तान के पाकिस्टान सच में फेंडिन नहीं है उसके प्लेएर देखा जाए तो बस ऐसा लगता है कि एसी कैश लें और हाथ में आ जाये लेकिन भारत के पाकिस्ताने, बांडरी बचाने के लिए अपने जान तक का जहूँग देते हैं, जै हिंद्य ह अवर्फ